हाई गाइज वेलकॉम बैक टू माई चनल तो गाइज एमफेसिस की तरफ से जो भी अभी अभी तक अभी तक अभी तक अभी तक हो चुकी है उसके बारे में आपके साथ मैं सेयर करने वाला हूं और मैं बताओंगा कि आपको भी कब तक लाया था किस बैच के लिए आया था सब कुछ आपको इस वीडियो में टेकने को मिल जाएंगे तो गाइज अगर आप इस चनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना चाहिए तो आप इस चनल पर आके डेली बेसिस में चेक आउट कर सकते हो इसके अलावा हमारे वार्टसप गुरूप और टेलग्राम चनल से एड़ हो जाना ताकि कोई भी अपडेट आया तो सबसे पहले आपको पता चल सके तो चलेगा आप वीडियो के साथ करते हैं तो अलावा आपका 22 के बहुत सारे से केंडेट हैं जो कि अभी उनकी अनबोर्डिंग पेंडिंग है किसी के भी अभी अभी तक नहीं हुई है तो गाई मैं आपको इसमें अगर आप भी वेट कर आपने अनबोर्डिंग का तो अगर 22 बैच के हो तो आपको कुई और वेट करन था तो दो अभी तक के एंफेसिस ने दिया हुआ है उनको ट्रेनिंग करा रही है एक्जाम अगर ले रही है तो आपको भी पूरी सम्भावनाई काना वाल एक दो महिने में आपके भी अनबोर्डिंग हो जाएंगे कि यह जो अनबोर्डिंग करा रहा है इतने जारे के आपको मैं एक वीडियो में बताया था कि इस टाइम उगरे भी ले रही है बहुत सारे कंडिर्स को अगरे एक्जाम में क्लियर नहीं कर रहे है तो उससे बचने के लिए है कि और भी कहीं न कहीं करते रहो क्योंकि उनको एक चांस है यह बस आप लोग को निकाल लेंगा तो पहले यही करेंगे अन्बोर्णिंग के लिए बुलाएंगे ट्रेनिंग ले रहा है और मैंने आपको लाइस वीडियो में देख सकते हो जाके एक्जाम से लेटर सब कुछ मैंने एमफ्रेसिस के बताया हुआ है तो यह जो है चीज़ें हैं आप लोग को पता होना चाहिए यह जब जो मैं बताया तब तब कोई ना कोई अन्बोर्णिंग मिल आया ही आया है तो आप लोग कोई वीडियो लास्स करते बबिसक्ञारं पर कहाँ और अभी आपछा हुआ चाहो ता अभले वीडियो में ने जाहिए आएंगे kidney आप से जैहा झाल झाल